हेलो पेरेंट्स, मैं Pinky स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Parents Help में। My Dear Parents, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय Shri Krishna, Radhe Radhe. My Dear Parents, आज मैं आपको अपनी video में बताने वाली हूँ कि जन्म के तुरंत बाद अगर आपका शिशु नहीं रोता है तब क्या-क्या परेशानी बच्चे को हो सकती है। देखिए, बहुत सारे पेरेंट्स हैं जिनके बच्चे जन्म के बाद नहीं रोते हैं और उनके कमेंट्स मेरे पास आते हैं कि मैम ऐसा कहा जाता है कि जो बच्चे जन्म के बाद नहीं रोते हैं वो बीमार बहुत ज़्यादा रहते हैं या उनको आजीवन तक परेशानियां रहती हैं। इस तरह के क्वेश्चन मेरे पास आते रहते हैं। तो सारे ही डाउट मैं आपको क्लियर करूँगी, कोशिश करूँगी कि ये video आपके लिए यूज़फुल रहे। तो आ, ऐसा बोला जाता है कि अगर जन्म के समय जो बच्चे रोते नहीं हैं उनको बीमारी हो जाती है या फिर वो वीक रहते हैं, फिजिकली मेंटली वो वीक रहते हैं और भी बहुत सारी परेशानियां बच्चे से जुड़ जाती हैं। ऐसा क्यों होता है कि बच्चा जन्म के स, आ, कुछ बच्चे तो ऐसे होते हैं को जो कि बर्थ के बाद इमीडिएटली रोना स्टार्ट कर देते हैं और डॉक्टर और जो नर्स को बहुत ज़्यादा एफर्ट्स नहीं करने पड़ते उनको रुलाने के लिए। बट कुछ ऐसे शिशु होते हैं, बच्चे होते हैं क्योंकि जो कि जन्म के बाद रोते नहीं हैं, काफ़ी डॉक्टर एफर्ट्स करते हैं कि वो रोएं लेकिन वो नहीं रोते हैं। तो बहुत ज़्यादा बच्चे के लिए ये सीरियस कंडीशन वाकई में कभी-कभी हो जाती है। लेकिन कुछ आज के टाइम में ऐसी टेक्निक्स हैं, डॉक्टर एक्सपीरियंस्ड हैं, अच्छे डॉक्टर हैं, अच्छी जगह पर आपके बच्चे का बर्थ हुआ है, तब आपको घबराना नहीं है, सारी चीज़ें नॉर्मल हो जाती हैं थोड़ी सी प्रोसेस के बाद। देखिए, आप सभी जानते हैं कि जब बच्चा गर्भ में होता है, माँ के गर्भ में होता है, तब वो एमनियोटिक फ्लूइड जो कि एक एमनियोटिक सैक जिसको एक थैली बोलती है, ठीक है, उस थैली में बच्चा आपका बंद रहता है, ठीक है। तो जो आपके गर्भ का टेम्परेचर है और जब बच्चा बाहर आता है, बाहर का टेम्परेचर है, दोनों में डिफरेंस होता है। तो जब बच्चा गर्भ में रहता है तो वो जो सांस लेता है, ठीक है, वो कैसे लेता है सांस? माँ के जो कॉर्ड होता है, प्लेसेंटा होता है, उस प्लेसेंटा के थ्रू बच्चा फूड भी लेता है और उसी के थ्रू बच्चा सांस लेता है। फेफड़े से वो सांस नहीं लेता, फेफ जो बच्चे के लंग्स होते हैं उसमें तो फ्लूइड भरा रहता है, ठीक है, तो वो फेफड़ों के थ्रू सांस नहीं लेता है, ठीक है। लेकिन जब बच्चा बाहर आता है तब क्या करते हैं डॉक्टर कि उसको उल्टा करके, थोड़ा सा बच्चे को उल्टा करके पीठ थपथपा के उसके जो लंग्स को खाली किया जाता है, माउथ के थ्रू वो सारी गंदगी बाहर निकाली जाती है, उसको थपथपाया जाता है और फिर बच्चा जब उसके लंग्स एकदम खाली हो जाते हैं फिर वो डीप सांस लेता है, गहरी गहरी सांस लेता है। और जब वो सांस लेता है उसको जो टेम्परेचर है वो डिफरेंट हो जाता है, तब वो रोना स्टार्ट करता है नेचुरल तरीके से। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे नहीं कर पाते हैं, उनके जो लंग्स में फ्लूइड भरा रहता है वो ठीक से ब्रीथिंग नहीं कर पाते, ऑक्सीजन नहीं ले पाते हैं। डॉक्टर उनको थपथपाते हैं, एक हल्की सी चपत भी लगाते हैं ताकि जो भी एमनियोटिक फ्लूइड उनके जो लंग्स में भरा हुआ है वो बाहर निकल जाए और बच्चा गहरी सांस ले और वो रोना शुरू करे। तो इस तरीके से डॉक्टर करते हैं, लेकिन कुछ बच्चों के साथ ऐसा नहीं हो पाता है। तो ऐसे बच्चों को इमीडिएटली उनको जो कि ब्रीथिंग दी जाती है, सांस दी जाती है। जो नर्स हैं वो डॉक्टर हैं वो रेगुलर बच्चों के साथ इस तरीके से करते हैं ताकि उनके लंग्स खाली हो जाएं और वो गहरी गहरी सांस ले पाएँ, ठीक है। तो जिन बच्चों में इस तरीके की प्रोसेस हो जाती है नेचुरल तरीके से, जो सांस ले लेते हैं और उनके लंग लंग्स के थ्रू सांस लेते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जन्म के तुरंत बाद ही उनका प्लेसेंटा कट कर दिया जाता है, तो वो सांस कैसे लेंगे, प्लेसेंटा तो कट हो गया माँ के पेट से, वो अलग हो गए। तो फिर यही प्रोसेस की जाती है ताकि बच्चा सांस ले। अब बात आती है कि ऐसे बच्चे बीमार रहते हैं, तो हाँ कुछ बच्चों में इस तरीके की दिक्कत हो जाती है, उनको सांस से संबंधित दिक्कत हो जाती है, वो प्रॉपर तरीके से ब्रीथिंग नहीं ले पाते, उनके जो लंग्स हैं वो ठीक से सांस नहीं ले पाती है, ठीक है। तो कुछ टाइम बच्चे को आपने देखा वो एन आई सी यू में रखा जाता है, तो एन आई सी यू में रखकर बच्चे का प्रॉपर डेवलपमेंट किया जाता है, जो भी रिक्वायरमेंट रह जाती है वो की जाती है, ठीक है, ताकि बच्चा आने वाले टाइम में अपने लंग्स के थ्रू सांस ले पाए। लेकिन अगर आप ये सोचें कि आपका बच्चा फिज़िकली वीक रह जाएगा, मेंटली वीक रह जाएगा या फिर वो बार-बार बीमार पड़ेगा, ऐसा नहीं होता। ऐसा बहुत ही रेयर केसेस में होता है कि जहाँ पर प्रीमेच्योर डिलीवरी हो गई या फिर इमीडिएटली डिलीवरी करवाई गई है, या फिर उन बच्चों के साथ दिक्कत रहती है जिन मदर्स का हाई बीपी रहता है, बहुत ज़्यादा जो ब्लड प्रेशर है वो हाई रहता है, तब उन बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा ब्रीथिंग प्रॉब्लम आ जाती है, वो सांस नहीं ले पाते, कंफर्टेबल नहीं रहते और महीने दो महीने या कुछ वीक्स के लिए उनको एन आई सी यू में रखा जाता है। लेकिन ऐसा बहुत ही कम बच्चों के साथ होता है। लेकिन आजकल इतनी सारी टेक्नोलॉजी एडवांस हैं जिनके थ्रू बच्चे बहुत जल्दी उस प्रॉब्लम को रिकवर कर लेते हैं, उससे ओवरकम कर लेते हैं अपने आप को और वो ठीक हो जाते हैं। लेकिन अपने आप में ये मत सोचिए, अगर आपका बच्चा जन्म के बाद नहीं रोया है तो प्लीज़ आप अपने आप को स्ट्रॉन्ग रखिए इस चीज़ को लेकर और अपने बच्चे को मजबूत बनाइए, खिलाइए पिलाइए, अच्छे तरीके से एक्सरसाइज करिए, बच्चे की मसाज करिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी। समय समय पर डॉक्टर को आप चेकअप करवाते रहिए, बच्चे के जो लंग्स हैं वो धीरे धीरे इम्प्रूव करेंगे और ये जो भी छोटी मोटी प्रॉब्लम होगी वो भी इम्प्रूव हो जाती है, ठीक है। तो घबराइए मत, अगर ऐसा हुआ है आपका बच्चा नहीं रोया तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी, आपको बस इतना ही करना है, किसी अच्छे चाइल्ड स्पेशलिस्ट जहाँ पर कि बच्चों का प्रॉपर तरीके से ट्रीटमेंट होता है वहीं पर आप रखें। अगर आपको डॉक्टर सजेस्ट कर रहे हैं कि आप अपने बच्चे को कुछ टाइम के लिए एनआईसीयू में रखें तो प्लीज़ डॉक्टर की एडवाइस को ज़रूर मानें अगर ये दिक्कत आपके बच्चे के साथ हुई है। लेकिन आपने ये सोच कर इस चीज़ को स्किप कर दिया कि नहीं डॉक्टर तो मनी मेकिंग है और अपना पैसा बना रहे हैं, मैं तो अपने बच्चे को एनआईसीयू में नहीं रखूँगी, वो ठीक हो जाएगा, तो लाइफ टाइम के लिए हो सकता है आपके बच्चे को सांस से संबंधित दिक्कत हो जाए, ठीक है। तो ऐसा प्लीज़ मत करिएगा। जब तक बच्चे के बिल्कुल हेल्दी लंग्स नहीं हो जाते, वो प्रॉपर तरीके से सांस नहीं लेना स्टार्ट करता, आपको ये नहीं करना है, ठीक है। तो ये छोटी सी बात थी जो कि काफ़ी टाइम से मैं ये सोच रही थी कि इस टॉपिक पर मैं वीडियो बना दूँ और इस पर काफ़ी टाइम से कमेंट भी आ रहे थे। फिर से इस पर कमेंट आना स्टार्ट हो गए कि मैम मेरे बच्चे जन्म के बाद नहीं रोया है तो क्या मेरा बच्चा हर वक्त बीमार रहेगा? तो आप परेशान मत होइए। देखिए जो मैंने सारी चीज़ें आपको बता दी कि बच्चा क्यों रोता है और क्यों नहीं रोता है, ठीक है। क्योंकि गर्भ के अंदर कुछ अलग ही एटमॉस्फेयर होता है, गर्भ के बाहर कुछ अलग एटमॉस्फेयर होता है, ठीक है। अगर बच्चे के लंग्स बर्थ के टाइम खाली कर दिए गए, हल्का सा थपथपा दिया गया, तो वो मुंह से गहरी गहरी सांस लेता है, नाक से सांस लेता है और उसके लंग्स प्रॉपर तरीके से कार्य करने लगती है, ठीक है। तो बस आपको बस यही डिसीज़न लेना है, किसी छोटे मोटे या सस्ते मस्ते आपको हॉस्पिटल में नहीं जाना, अच्छे हॉस्पिटल में जाना है जहाँ की अगर ये सिचुएशन क्रिएट हो जाती है तो अच्छे डॉक्टर आपके बच्चे को क्योर करें, आपके बच्चे को ट्रीटमेंट दे, ठीक है। तो my dear mommies, my dear parents, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो मिलती हूँ नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।